हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है मेरे और आपके चैनल में जिसका नाम है Shiv'z Muzic Academy. ठीक है, अगर आप नोट्स जानना चाहते हैं, नोट्स सीखना चाहते हैं, आप गाना सीखना चाहते हैं या फिर हारमोनियम सीखना चाहते हैं, तो उसके लिए मैंने एक सीरीज़ डाली हुई है इंडियन म्यूजिक कोर्स के नाम से, जिसमें मैं लेसन्स डालता हूँ। एक वीक में या एक या दो के आसपास मैं लेसन डाल देता हूँ। अगर आप वो सीखना चाहते हैं तो प्लीज़ आप उसे जाके देखिए, मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक डालता हूँ ताकि आपको म्यूज़िक सीखने में थोड़ा इंटरेस्ट आए और आप सीख पाएँ। ठीक है, ये वीडियो है, इसमें ट्यूटोरियल सिखाऊंगा मैं। एक NEHA KAKKAR जी का गाना है MILE HO TUM HUMKO, बहुत ही फेमस गाना है, शायद सबसे ज़्यादा व्यू इसी के हुए हैं जो इंडियन म्यूजिक हिस्ट्री में यूट्यूब पर। ठीक है, तो फ्रेंड्स इसकी मैं आपको नोट्स और Chords दोनों ही बताऊंगा। ठीक है फ्रेंड्स, और इससे पहले आपको मैं उम्मीद करता हूँ कि हर एक नोट से आपको सरगम बजाना आती है। ठीक है, ये मैं आपसे उम्मीद करता हूँ। अगर आपको नहीं आती है तो प्लीज़ आप सीखिए, मैंने इसकी वीडियो डाल रखी है कि कैसे बजाते हैं नोट्स हम हर एक नोट से। ये मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि मैं जो बताऊँगा वो अपनी स्केल पे बताऊँगा, आप जो गाएंगे वो आपकी स्केल पे बताएंगे। अगर आप फीमेल हैं तो आपकी स्केल थोड़ी कम होगी लड़कों के मुकाबले, ठीक है। अगर आप मेल है तो आपकी हाई होगी थोड़ी। तो आपको हर एक नोट से, कहने का मतलब है कि हर एक नोट से आपको बजाना आना चाहिए। ठीक है, किसी भी नोट से मैं कहूँ तो वहाँ से। अब देखिए, मेरी स्केल है एफ शार्प माइनर, ये कॉर्ड जो है वो है एफ शार्प माइनर। ठीक है, तो मैं आपको दो जगह से बताऊंगा, एक तो मैं मेरी स्केल और एक जो हम जनरल लेते हैं यानी कि सी शार्प, जो नोट्स को सा मानते हुए, ताकि आपको समझ में आए। और जो मैं नोट्स बताऊंगा वो आपको सी शार्प को सा मान के बताऊंगा। ठीक है, क्योंकि आप अगर आप बजाना जानते हैं हर एक नोट से सरगम तो आप अपने स्केल में कन्वर्ट कर सकते हैं। ठीक है, तो शुरू करते हैं। सबसे पहले सरगम में बता दूं इसमें कौन कौन से नोट्स यूज़ होने, ठीक है, ताकि आपको Chords बजाने में आसानी हो। देखिए, अगर आप इसमें देखिए तीन, अगर आप सा मान के चलते हैं इसको, तो इसमें तीन जो स्वर हैं वो कोमल यूज होने हैं। कौन कौन से? ग, ध और नी। ठीक है, तो आपको सरगम की जो प्रैक्टिस करनी है वो है सा रे ग म प ध नी सा, सा नी ध प म ग रे सा। तो फ्रेंड्स आपकी जानकारी के लिए बता दूं, ये थाट है आसावरी। आसावरी थाट में तीन स्वर कोमल होते हैं, बाकी स्वर शुद्ध होते हैं। ठीक है, कोमल कौन कौन से बता दूं फिर से, ग, ग शुद्धि होता है, ग का कोमल एक नोट पहले, ध शुद्धि होता है, ध का कोमल एक नोट पहले, नी शुद्धि होता है तो नी का कोमल एक नोट पहले। फिर से देखते हैं, सरगम की प्रैक्टिस आप कीजिए जितना हो सके। सा रे ग म प ध नि सा, सा नि ध प म ग रे सा आ। ठीक है फ्रेंड्स, ये हुई इस के अकॉर्डिंग। अब मेरी स्केल है एफ शार्प माइनर, तो अगर आप एफ शार्प माइनर पर गा रहे हैं, अगर आप कंफर्टेबल है मेरी स्केल में, तो आप इसके लिए सरगम क्या होगी, सेम है, ग ध और नी कोमल यूज़ करने हैं। अगर मैं इसको सा मान के चलता हूँ तो उसकी सरगम क्या होगी। ठीक है फ्रेंड्स, ये आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। ठीक है, अब देखिए इस के अकॉर्डिंग ये क्या हुआ, म, तो मैं म से उठा रहा हूँ, म से आपको नोट्स बताऊंगा। ठीक है, ताकि आपको समझने में आसानी हो, आप रिलेट कर सकें कि मैं क्या आपको क्या बता रहा हूँ, आपको कंफ्यूजन ना हो इसलिए। ठीक है, तो यानी कि जो मैं नोट्स बता रहा हूँ वो आपको सिंपल प्ले करना है, और मैं डिस्क्रिप्शन में भी लिख दूंगा तो आप वहाँ से चेक कर सकते हैं। ठीक है, MILE HO TUM HUMKO, ठीक है फ्रेंड्स। इसमें जो कॉर्ड लग रहा है वो है एफ शार्प माइनर। अगर आपको Chords आते हैं तो आप ठीक है बजा सकते हैं, नहीं आते तो मैं उसके लिए वीडियो डालूंगा आगे चल के, वहाँ से आप सीख सकते हैं Chords, फिर आप दोबारा किसी भी वीडियो को फिर से देख सकते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स अगर आप इस नोट से, एफ शार्प नोट से, म नोट से आप उठा रहे हैं गाने को, ठीक है, मतलब कि ये आपकी स्केल है अगर एफ शार्प माइनर, तो इसमें जो Chords यूज होंगे वो आपको बता दूं। इसमें टोटल 4 Chords यूज हैं पूरे गाने में। पहला कॉर्ड होगा एफ शार्प माइनर, इसकी आपको प्रैक्टिस करनी है। इसमें देखिए अंगूठा आपको म पे रखना है और तर्जनी उंगली आपको ध कोमल पे रखनी है और जो बीच वाली उंगली है उसको आपको स पे रखना है, हाई वाला स, ठीक है। एफ शार्प माइनर कॉर्ड हुआ। उसके बाद ई मेजर, ठीक है, इसकी पोजीशन आप देख लीजिए कहाँ कहाँ मैंने नोट्स रखी हैं। अगर आपको बजाना आता है तो अच्छी बात है, वरना पोजीशन देख सकते हैं। ई मेजर। तीसरा कॉर्ड है डी मेजर, ठीक है, और चौथा कॉर्ड है बी माइनर। अगर आपको Chords नहीं आते तो आप घबराइए मत, मैं आगे वीडियो डालूंगा, कोई बात नहीं। अगर आप नोट्स अभी के लिए आप नोट्स देख सकते हैं, ठीक है।
MILE HO TUM HUMKO बड़े नसीबों से, चुराया है मैंने किस्मत की लकीरों से।
ठीक है फ्रेंड्स, ये कॉर्ड हुए। कॉर्ड का प्रोग्रेशन क्या है? F sharp minor, E major, D major, B minor, F sharp minor. आपको लौट के एफ शार्प माइनर पे आना है, ठीक है। अब जो उठाना है आपको वो मैं बताता हूँ, ठीक है। अगर आप F sharp minor chord से स्टार्ट करते हैं तो आप जो नोट उठेगा वो सा से उठाना है आपको, ठीक है।
सा धा पा धा धा पा मा,
ये हुआ MILE HO TUM HUMKO। फिर से देखते हैं, जो जब भी मैं ध यूज़ करूंगा तो वो ध कोमल है, ठीक है। मैं आपको पहले बता चुका हूँ कि कौन कौन से नोट्स कोमल यूज होने, ठीक है, ग, ध और नी, ठीक है। तो जब भी मैं ग बोलूँ तो आप समझिए कि वो ग कोमल है, ध बोलूँ तो ध कोमल है, नी बोलूँ तो नी कोमल है। फिर से देखते हैं, कॉर्ड यूज होगा एफ शार्प माइनर,
सा धा पा धा धा पा मा, मा पा मा पा पा मा गा।
ठीक है फ्रेंड्स।
MILE HO TUM HUMKO बड़े नसीबों से,
अब इसके बाद
चुराया है मैंने।
फिर से देखते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। अभी रे कोमल यूज हो रहा है वो इस स के अकॉर्डिंग हो रहा है, ठीक है। अगर मैं आपको पहले बता चुका हूँ कि सरगम के नोट्स क्या है, तो अभी आप देखिए अगर आप इस स के अकॉर्डिंग नोट्स बता रहा हूँ तो इसमें रे कोमल भी होना है, ठीक है। फिर से देखते हैं,
MILE HO TUM HUMKO बड़े नसीबों से, चुराया है मैंने किस्मत की लकीरों से। सा धा पा धा धा पा मा, मा पा मा पा पा मा गा, गा मा गा मा ग रे।
ठीक है, अब यूज होगा लो वाला नी,
किस्मत की लकीरों से ग ग प प मा प मा मा।
ठीक है फ्रेंड्स, जो लो वाला नी था वहां से आपको जंप करना है प, ठीक है,
नी प प मा प ध प मा।
तो फ्रेंड्स अभी ये कंप्लीट हुई पहली लाइन। उसके बाद
तेरी मोहब्बत से सांसें मिली है।
मैं Chords भी बताऊंगा आपको, पहले नोट्स बताता हूँ।
मा पा धा सा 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 रे नी धा पा। तेरी मोहब्बत से सांसें मिली है।
अब Chords देखते हैं।
तेरी मोहब्बत से सांसें मिली है।
अब देखिए, अब इसके बाद आती है नेक्स्ट लाइन, सदा रहना।
सदा रहना इनमें पापा रे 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 नी करीबों के पा मा पा धा सा।
देखिए अब जहाँ पे इसमें हरकत आई है बीच में, तो वो आपको कैसे प्ले करनी है। देखिए उसके लिए आपको एक नोट को दबाए रखना है और उसके जो नेक्स्ट नोट है उसको आपको हल्का सा टच करके निकलना है। ठीक है, जैसे एग्जाम्पल लीजिए,
करीब करीब।
अब ये मैं क्या कर रहा हूँ, करीब पे जो क है, क वर्ड है, उस पर आपको प को दबाए रखना है,
करीब
फिर ध को हल्का सा टच करके प को दबाते हुए, देखिए ये दबा हुआ है, अब ध को टच करना है।
आ करीब होके।
ठीक है फ्रेंड्स, इतना क्लियर हुआ। इसके बाद फिर से रिपीट करता है।
MILE HO TUM HUMKO बड़े नसीबों से, चुराया है मैंने किस्मत की लकीरों से। तेरी मोहब्बत में सांसें मिली है, सदा रहना इनमें करीबों के, MILE HO TUM HUMKO।
ठीक है फ्रेंड्स, ये रिपीट होता है। अब जो सेकंड लाइन है उसके मैं Chords बताता हूँ।
तेरी मोहब्बत से सांसें मिली है,
एफ शार्प माइनर, फिर ई मेजर,
सांसें मिली है।
अब सदा रहना,
सदा रहना, सदा रहना इनमें करीबों के।
अब इसमें डी मेजर होगा। जैसे आप गए थे वैसे आपको लौट के आना है। F sharp minor, E major, D major, E major, F sharp minor.
ठीक है फ्रेंड्स, इसकी आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। अब आते हैं इसके अंतरे पे।
तेरी चाहतों में इतना तड़पे हैं।
ठीक है, इसके नोट्स देखते हैं। उठाना है आपको म से, इस सब के अकॉर्डिंग म से उठाना है।
मारे रे
आपको म से जंप करना है रे तक, तेरी चाहतों में।
तेरी चाहतों में इतना मारे रे रे सारे सारे तड़पे हैं, सारे सानी सादा पमा।
ठीक है, प में आपको हल्का सा प टच करके म पे पहुंचना है, प को बाईपास करना है।
तेरी चाहतों में इतना तड़पे हैं,
इसके बाद जो नेक्स्ट लाइन है इसकी कंपोजिशन सेम है तो नोट्स भी सेम होंगे। ठीक है,
सावन भी कितने तुझ बिन बरसे हैं।
अब इसके Chords देखते हैं।
तेरी चाहतों में इतना तरसे है।
ठीक है फ्रेंड्स, सेम Chords होंगे जो मैं पहले बताया था, F sharp minor, E major, D major, E major, F sharp minor. ठीक है, अब इसके बाद
जिंदगी में मेरी सारी,
इसमें जो Chords देखिए,
जिंदगी में मेरी सारी
एफ शार्प माइनर कॉर्ड आएगा पहली लाइन पे। इसके नोट्स देखते हैं।
मा पा धा प मा धा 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 जितनी कमी थी,
इसमें कॉर्ड आएगा ई मेजर, नोट्स आएंगे।
नी धा प मा पा पा।
ठीक है फ्रेंड्स,
तेरे आ जाने से अब
इसमें देखिए।
धा पा मा गा रे रे सारे नहीं रही।
ठीक है फ्रेंड्स, नहीं रही पे।
पा धा पा मा।
इसके बाद फिर से इसकी कंपोजिशन सेम है।
सदा ही रहना तुम मेरे करीब होके, चुराया है मैंने किस्मत की लकीरों से।
अब जो किस्मत की लकीरों है वहाँ पे आप बी माइनर कॉर्ड यूज़ कीजिए।
किस्मत की लकीरों से, किस्मत की बी माइनर एफ माइनर।
ठीक है फ्रेंड्स, अब आप सुन के पता कीजिए जहाँ पे आपको कन्फ्यूजन हो रहा है। ठीक है फ्रेंड्स, और जो इसमें जो अंतरे की लाइन है उसमें आप एक पैटर्न और भी यूज़ कर सकते हैं, जो तेरी चाहतों में। ठीक है, इसमें कॉर्ड यूज होगा।
तेरी चाहतों में इतना तड़पे हैं।
ठीक है फ्रेंड्स, कॉर्ड यूज होगा डी मेजर और C sharp major. C sharp major पांचवा कॉर्ड है इस गाने का।
तेरी चाहतों में इतना तड़पे हैं, सावन भी इतने तुझ बिन बरसे हैं।
ठीक है फ्रेंड्स, मैं आपके डिस्क्रिप्शन में, जो इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन में इसमें नोट्स और कॉर्ड्स दोनों यूज़ करूँगा, तो वो वहाँ से देख सकते हैं। अगर आप और भी किसी गाने का नोट्स जानना चाहते हैं तो आप कमेंट कर सकते हैं, मैं जब भी टाइम मिलेगा ट्राई करूँगा डालने की। ठीक है फ्रेंड्स, मिलते हैं अगली वीडियो में। इस वीडियो में केवल इतना ही था। Take care.